सबसे बड़ी कमी ये है कि लोगों के द्वारा ये समझा हो जाता है कि गैस बन गया है। चूँकि हार्ट अटैक में सब फ्रेनिक पेन होता है, छाती के नीचे भी दर्द होगा, छाती में दर्द होगा, बाह में रेडिएट करता है, लेकिन लोग मजीद रहते हैं।
जो सचमुच उतना सक्षम अब जब मुझे ही दिखाना है तो तीन सौ रुपया लगता है। क्लिनिक पे जाइएगा तो मिनिमम और तीन सौ रुपया नहीं लगता है जाना है तो समझिए हज़ार रुपया लग ही जाता है। तीन सौ रुपया तो मैं ही ले लेता हूँ। फिर एक्सरे कराते हैं फिर जो है ना हम लोग का शरीर जो बना है हम लोग बने हुए थे मेहनत करने के लिए। भगवान ने हम लोग को मेहनत करने के लिए बनाया था और जो हमारे पूर्वज तो मेहनत ही करते थे सभी लोग सभी लोग मेहनत करते थे। लेकिन आज के जो ये हम लोग का आधुनिक युग में क्या है कि अधिकतर लोग मोबाइल में लगे रहते हैं।
B A B com B S C M A M com करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्व असाइनमेंट्स और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें Mahakal computers DAV PG college के पास, पंच मंदिरा मोड़ से दाहिने, सिवान।
आपके शरीर की खूबसूरती आपके सर के बाल होते हैं और आपके बाल झड़ रहे हैं या आप गंजे हैं तो सिवान में मंडे टू सैटरडे 10 बजे से लेकर 2 बजे तक और संडे को सुबह 7 बजे से 12 बजे तक तेथली बाजार पर डॉक्टर फिरोज आलम से मिलें। पूरे विश्वास के साथ इलाज करवाएँ और पहले की तरह वापस बाल पाएँ।
आज सुरहिया में जांच शिविर का आयोजन किया गया है। किन किन बीमारियों के मरीज सबसे ज़्यादा आए हुए हैं?
देखिए, सबसे पहले तो हम धन्यवाद देना चाहेंगे बड़हरिया नगर पंचायत के सदस्यगण एवं सुरहिया के नौजवानों के द्वारा यहाँ फ्री स्वास्थ्य शिविर लगाया गया है, जिसमें बहुत से डॉक्टर्स हैं, विभिन्न प्रकार के लगभग आठ दस डॉक्टर आ रहे हैं, सिवान से भी डॉक्टर आ रहे हैं, लोकल डॉक्टर्स भी हैं। सभी डॉक्टरों के द्वारा विभिन्न प्रकार के स्पेशलिस्ट बीमारियों का या डॉक्टरों के द्वारा इलाज होगा। ये बहुत ही खुशी की बात है और आप लोगों के चैनल के माध्यम से सब लोग जानेंगे कि यहाँ शिविर लगा। आप लोगों को भी धन्यवाद और जो लोग जाने उन लोगों को भी धन्यवाद। सबसे पहले ये बताना चाहते हैं कि आज इस मुफ्त शिविर में हर प्रकार के मरीज़ आएँ और हर प्रकार के मरीजों का इलाज हो रहा है, हुआ है। अभी इलाज ये चलता रहेगा लगभग तीन बजे तक। तो इसमें मुख्यतः आज के समय में सर्दी, खांसी, दर्द, बुखार का मरीज़ आ रहे हैं, लेकिन कुछ क्रोनिक बीमारियों के भी मरीज़ आएंगे और आ रहे हैं, जिसको कि स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स के द्वारा दिखाया जाएगा।
ठंडा का समय चल रहा है, इस समय कौन सी बीमारियों का प्रकोप सबसे ज़्यादा होता है?
इस समय तो मान लीजिए कि ठंडी का मौसम है तो ठंडा का प्रकोप होता है, एलर्जिक राइनाइटिस, साइनाइटिस। सवाल किया कि आज के समय में हार्ट अटैक की बीमारियां बढ़ रही हैं और मैं आपको बता रहा हूं कि लगभग 20 दिन में, 20 दिन ठंडे के प्रकोप में लगभग 15 मरीज मेरे यहाँ आए, जिसमें कि मैक्सिमम केस ही मेरे यहाँ आते आते मर जाते हैं या मर करके ही आते हैं, या क्लिनिक में आए तो उनको रेफ़र करना पड़ा और वो जाते जाते मर जाते हैं। कारण ये है कि ठंडे के मौसम में पूरा मसल सिकुड़ जाता है, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाते हैं। वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन के कारण ब्लड सप्लाई हैम्पर्ड करता है और बीपी बढ़ता है। तो हाई प्रेशर होने के कारण और कोरोनरी ब्लॉकेज होने के कारण किसी भी तरह से होता ये है कि मायोकार्डियल इन्फार्क्शन होता है, इस्चीमिया होता है और उसके कारण छाती में दर्द होता है और सांस फूलने लगते हैं। तो पहले तो सांस फूलने का सिम्टम आता है, पसीना होता है और इसमें सबसे बड़ी कमी ये है कि लोगों के द्वारा ये समझा हो जाता है कि गैस बन गया है। चूँकि हार्ट अटैक में सब फ्रेनिक पेन होता है, छाती के नीचे भी दर्द होगा, छाती में दर्द होगा, बाह में रेडिएट करता है, लेकिन लोग मजीद रहते हैं, एकदम मजीद रहते हैं इस मामले में कि गैस चढ़ा हुआ है और इसी गैस के कारण गैस छाती में चढ़ जाता है, गैस कपार में चढ़ जाता है। आज तक हमको समझ में नहीं आया कौन सी ऐसी नस है और नली है जिसके द्वारा पेट से गैस छाती में चढ़ता है और कपार में चढ़ता है। ऐसा कोई नली नहीं है, गैस सिर्फ पेट में ही रहता है। अगर हमें छाती में दर्द होते हैं तो हमको समझना चाहिए छाती की बीमारी है। अगर हमें सर में दर्द होता है तो हमको समझना चाहिए ये सर दर्द की बीमारी है, सर की बीमारी है। लेकिन लोगों के द्वारा गैस समझ करके और गाँवों में गैस का इलाज करके मरीज को मार दिया जाता है। मरीज डॉक्टर्स के यहाँ पहुँचने से पहले मर जाता है या पहुँचते पहुँचते मर जाता है। और इसमें हार्ट अटैक में सबसे ज़्यादा जो इवेंट्स हैं वो 45 टू 55 टू 60 ईयर्स तक के आदमी में होता है। तो 45 से 55 साल तक का आदमी तो लगभग नौजवान होता है, जवान होता है। और इस उम्र के लोगों का मरना कहीं भी ठीक नहीं है। और लोगों की थोड़ी सी कमी गलती आके छाती में दर्द हुआ, गैस चढ़ गया है। भाई गैस नहीं चढ़ता है, आपको जब छाती में दर्द हो तो आप फ़ौरन अपने डॉक्टर से कांटेक्ट करें और पसीना हो या सांस फूले, दम फूले, कम कमजोरी लगे तो फ़ौरन डॉक्टर से कांटेक्ट कीजिए, क्योंकि वो हार्ट डिजीज़ है और हार्ट डिजीज़ किसी को बहुत समय नहीं देता है, कम से कम समय में डेथ हो जाती है।
हार्ट अटैक की पहचान लोग कैसे करेंगे? क्योंकि सीना में दर्द ऐसे भी होते हैं और हार्ट अटैक के दर्द में क्या
बिल्कुल सही बात है, हार्ट अटैक में सीना में दर्द होगा, उसके बाद से आपको कमजोरी लगेगी, चक्कर आएगा। सबसे इम्पोर्टेंट इसकी पहचान है कि सीना में दर्द के साथ वो पेन गर्दन में भी रेडिएट करता है, दोनों पंखे पे रेडिएट करता है, बीच में पीठ में ऊपर रेडिएट करता है, दोनों बाह में जाता है, सिर में दर्द होता है, है ना, और ये जबड़ा पकड़े सब दर्द होता है। दूसरी सबसे बड़ी पहचान ये है कि हार्ट अटैक होगा तो पसीना होगा और दम फूलने की बीमारी आएगी। तो हार्ट अटैक में सीना में दर्द के साथ साथ दम फूलेगा, चक्कर आएगा और ये सब पेन चारों तरफ रेडिएट करेंगे, पसीना होगा। मैं डॉक्टर अशरफ अली, बड़हरिया।
के ऑर्गेनाइजेशन का मैं शुक्रिया अदा करूँगा कि इस तरह का कैंप लगाते रहें। और इसमें रही बात मरीज़ की तो सबसे ज़्यादा निमोनाइटिस के पेशेंट ज़्यादा हैं, कॉफ के, फीवर के भी हैं, ईचिंग के हैं, एलर्जी के पेशेंट ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं अभी।
लोगों को इस समय जो ठंडा के समय में जो बीमारियाँ होती हैं, इससे बचने के लिए क्या क्या उपाय करेंगे?
सबसे पहले चीज़ साफ़ सफाई का ख्याल रखेंगे और अपने घर में साफ़ सफाई का ख्याल रखें, ठंडे से बचने की कोशिश करें। मौसम कभी धूप कभी छाँव जो होता है, इसमें बहुत सारी चीज़ें एलर्जियाँ होती हैं, डायरिया होता है, कोल्ड डायरिया होने की ज़्यादा चांसेस होते हैं। इसमें साफ़ सफाई का ज़्यादा ख्याल रखना होता है और मतलब पहनने में कपड़ों का मतलब कि मोटा कपड़ा पहनने का ध्यान में रखना चाहिए।
बहुत सारे लोग अंग्रेजी दवाओं से परेशान हो गए हैं तो उसके दूसरा विकल्प कुछ है?
नहीं, इसका कोई दूसरा विकल्प नहीं है। अंग्रेज़ी दवा तो आपको लेना ही होगा फर्स्ट एड के लिए। कोई ऐसी दवा नहीं है इसके अलावा कि फर्स्ट एड के लिए अगर बुखार 102 हो तो उसमें कोई और दवा दी जाए तो तुरंत आराम हो, तो इसका दूसरा कोई उपाय नहीं है।
परिचय?
मैं doctor Mirza Sarfaraz, Sagira hospital, Siwan road, Barharia.
Sir इस तरह से शिविर कैंप लगाया जा रहा है। शिविर कैंप में जनरल देखा जाता है तो खांसी का, बुखार का, पैरासीटामोल इस टाइप का मतलब कि ज़्यादा मरीज़ इसमें आते हैं, लेकिन स्किन का डॉक्टर तमाम दवा भी लेकर आए हैं। आप क्या कुछ कहेंगे शिविर के बारे में भी?
देखिए, स्किन डिजीज़ जो है आज के डेट में बहुत कॉमन है। करीब एक तिहाई लोगों में स्किन का कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स तो है ही। और स्किन की दवाएँ महँगी आती हैं, ब्रांडेड आती हैं जो डेफिनेटली महँगी आती हैं।
बिल्कुल।
तो अगर शिविर में जाते हैं लोगों के लिए अगर कुछ दवा ले जाते हैं, कुछ हेल्प हो जाता है तो ये खुशी की बात। यही मकसद है कि जो है शिविर में जाके कुछ समय दिए और कुछ दवा दिए तो कुछ हेल्प भी हो गया।
सर शिविर इस कैंप में आए हुए हैं, बड़हरिया में आए हैं, सिवान यहाँ से पंद्रह किलोमीटर दूर है। किस टाइप्स के आप इलाज करते हैं अपने क्लिनिक पर और कहाँ इलाज करते हैं, क्योंकि आपसे लोग जाकर मिल सके और स्किन का प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकें?
देखिए, सिवान में भारत हॉस्पिटल में हम बैठते हैं। वहाँ पे हम एमडी स्किन है, डर्मेटोलॉजी डीवीएल कहलाता है, जिसमें आपको स्किन डिजीज़ हो गया, हेयर, नेल्स और लेप्रोसी होता है और सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ जिसको गुप्त रोग ये कंप्लीट एक पैकेज होता है। हम यहाँ पे सिवान में संडे को छोड़ के बाकी दिन बैठते हैं। स्किन में जो नॉर्मल जो डिजीज़ हैं, खुजली है, सोरियासिस है, उसके अलावे मेरा बहुत फोकस सर्जरी पे है। जो सफ़ेद दाग की सर्जरी होती है उस पे करते हैं। बाल के लिए जो ट्रांसप्लांट है वो चीज़ करते हैं हम। और <clears throat> बाकी कॉस्मेटिक के लिए फेस पे जो है बोटॉक्स का इंजेक्शन्स होता है, फिलर्स होता है, जो छाई होता है उसको लेज़र से हटाने का काम, ये सब हाँ बिल्कुल बिल्कुल उपलब्ध है, लेकिन अब लेज़र कई तरह की होती हैं।
रेजर सिवान में उपलब्ध है जो हम लोग रील्स वगैरह में देखते हैं, रेजर से हटाया जाता है।
एक लेज़र कोई सब फेस पे नहीं चला सकते हैं, तो देखना होता है कि किस फेस पे क्या दे सकते हैं। सो हम ये नहीं कहेंगे कि हंड्रेड परसेंट जो लेज़र पाँच छः तरह की है सब है, लेकिन हमारे पास ज़रूर लेज़र है।
लेजर मशीन है।
हाँ, जो अवेलेबल है।
तो चलिए चलते चलते सर, इतना फेस का जो दवा होता है स्किन का काफ़ी कॉस्टली होता है, फिर भी आपने दो तीन कार्टून इस शिविर कैंप में लाए हैं, इतना महँगा दवा।
हाँ हाँ, एक्चुअली कंपनीज जो हैं अब उनको एक तरह से आप सिंपल वर्ड में कहेंगे उनको फोर्स करना होता है कि भाई आप अगर शिविर के लिए देंगे, लोग जो है चूँकि एक्सपेंसिव होने की वजह से सब लोग नहीं ख़रीद पाते हैं, तो अगर लोग यूज़ नहीं करेंगे तो ठीक भी नहीं होंगे। तो आप जो है ये एक सोशल वर्क के तहत जो है आप दवा सप्लाई कीजिए तो कंपनीज कोऑपरेट करती हैं।
और अच्छी बात है ये।
हाँ, अच्छी बात है।
चलिए सर, आपका शुभ नाम?
मेरा नाम डॉक्टर बी एच नासिर हुआ।
सिवान में बैठते हैं।
हाँ, सिवान में भारत हॉस्पिटल में बैठते हैं हम।
शुक्रिया सर।
Thank you.
ऐसा होता है किसी भी शिविर कैंप में आपको मिस्टेक मतलब कि आप ऐसा नहीं होता कि आप वहाँ पे नहीं पहुँचते, लेट सेट पहुँचते हैं। आखिर शिविर कैंप इतना ध्यान क्यों देते हैं? इतना बड़ा हॉस्पिटल है सिवान में आपका।
अब देखिए, मेरा ऐसे भी सामाजिक थोड़ा सा ये है, एटीट्यूड है, तो कभी भी कोई बुलाता है तो एक वो अच्छा एक मौका भी रहता है समाज से जुड़ने का, और इसी बहाने कुछ कुछ लोगों का जो गरीब लोग हैं, क्योंकि शिविर में तो वैसे ही लोग आते हैं, तो उनको एक सेवा करने का भी मौका मिलता है, तो इसलिए मैं छोड़ता नहीं हूँ। लेकिन यही है कि अपना क्लिनिक नहीं ये करते हुए अब आके मैं ज़रूर शिविर देखता हूँ।
सर काफ़ी दिनों बाद मुलाकात भी होते है, पूछ लेते हैं लोगों को जोड़ों में दर्द काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, इसकी वजह बताएंगे?
एक्चुअली देखिए, हमारा शरीर जो है ना, हम लोग का शरीर जो बना है, हम लोग बने हुए थे मेहनत करने के लिए। भगवान ने हम लोग को मेहनत करने के लिए बनाया था, और जो हमारे पूर्वज तो मेहनत ही करते थे, सभी लोग सभी लोग मेहनत करते थे। लेकिन आज के जो ये हम लोग का आधुनिक युग में क्या है कि अधिकतर लोग मोबाइल में लगे रहते हैं, तो फिजिकल एक्टिविटी कम हो गया है। और जोड़ों का दर्द मीन्स क्या, हड्डी और हड्डी के जहाँ ज्वाइंट रहता है वहाँ पे दर्द। तो हड्डी को मजबूत होने के लिए दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जो पहले के ज़माने में और अभी में चेंज हो गया है। एक तो पहला चीज़ की मेहनत, जो मेहनत करेगा उसी का हड्डी मजबूत होगा। आप कितना भी कुछ भी खा लेंगे और मेहनत नहीं करते हैं तो आपका हड्डी मजबूत नहीं होने वाला, तो मेहनत धीरे धीरे कम हो गया। दूसरा चीज़ कि हड्डी के लिए एक बहुत बड़ा विटामिन रहता है, विटामिन डी, जो हड्डी में कैल्शियम जमा करता है, और वो मिलता है हम लोग को धूप में। लेकिन हम लोग <laughs> आज के फैशन के ज़माने में कोई धूप में जाना भी नहीं चाहता है और धूप मिलता भी नहीं है, सब लोग अब इसी में रह रहा है, तो उससे कहीं ना कहीं हड्डियाँ भी कमज़ोर होती है। तो ये दोनों एक कारण है जिससे हड्डियाँ कमज़ोर होती है और कहीं ना कहीं इसका इफेक्ट ज्वाइंट पे भी पड़ता है, जोड़ पे भी पड़ता है, जिससे गठिया की तकलीफ़ होती है। और इसके लिए मैंने बहुत सारी वीडियोज़ भी बनाए हुए हैं। हमारा हमारा खुद का यूट्यूब चैनल ही है डॉक्टर रामेश्वर के नाम से।
क्या चैनल चैनल का नाम क्या है आपका?
आप ज़रूर, मैं मैं आपके सारे दर्शकों से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो ज़रूर उस चैनल पे जाएँ। उसमें बहुत तरह के एक्सरसाइज, हाँ, उसमें बहुत सारे एक्सरसाइज, क्या प्रिकॉशंस रखना, किस तरह से आप हड्डियों को मजबूत रख सकते हैं, हड्डियाँ टूट गई तो क्या करें, अगर जाम हो गई है तो किस तरह से कसरत करें, इस तरह की चीज़ें बताए हुए हैं।
डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया जाएगा आपका।
तो मैं तो सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि एक बार पॉज करके और हमारे उस चैनल को, डॉक्टर रामेश्वर कुमार के चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप हमसे जुड़े भी रहेंगे। इस तरह से हम हेल्थ से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो बताते बनाते रहते हैं और जानकारी देते रहते हैं।
चलिए सर, चलते चलते क्या कुछ संदेश देंगे इस तरह के शिविर कैंप फ्री लगाकर गरीब लोगों को इलाज करना, ये सही है समाज के लिए, किस टाइप का सही है?
अरे बिल्कुल, देखिए, समाज सामाजिक एक एक तो पहला चीज़ एक बेनिफिट तो ये एक सामाजिक गैदरिंग है, एक अच्छा काम है, कोई गलत काम तो नहीं है। एक तो पहला चीज़ है कि एक समाज के सभी सभी लोग कुछ डॉक्टर हैं, हम भी समाज से जुड़ने का मौका मिलता है, चाहे बहुत सारे लोग एक साथ इकट्ठा होते हैं, तो एक तो सामाजिक बेनिफिट है। दूसरा चीज़, बहुत सारे लोग गरीब रहते हैं जो सचमुच उतना सक्षम, अब जब मुझे ही दिखाना है तो तीन सौ रुपया लगता है, क्लिनिक पे जाइएगा तो मिनिमम, और तीन सौ रुपया नहीं लगता है, जाना है तो समझिए हज़ार रुपया लग ही जाता है, तीन सौ रुपया तो मैं ही ले लेता हूँ। फिर एक्सरे कराते, फिर दवाई खरीदते, तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं ना जो माने तीन सौ रुपया भी उनको, उनके लिए बहुत बड़ा चीज़ है, जिनके शरीर में सचमुच कष्ट है, दिक्कत है, पीड़ा है, लेकिन माल रहेगा तभी ना, <laughs> तो रहता नहीं है। तो वैसे लोगों को एक सुविधा मिल जाता है, उन लोगों से, उन लोगों को एक ये मिल जाता, तो ये एक बेनिफिट है। बहुत सारी गंभीर बीमारियाँ रहती है जो ले पैसे कमी कारण से लोग ऐसे ही लेके घूम रहे हैं, तो कम से कम स्क्रीनिंग हो जाता है तो पता चल जाता है, तो मरीज को थोड़ा हम लोग समझाते हैं तो थोड़ा वो भी जागरूक होता है, फिर आगे वो जाके दिखाता है। मान लीजिए अब इस एक बार किसी को पता चल जाए कि हमारी गंभीर बीमारी है तो वो घर पे नहीं बैठा रहेगा, वो जो लापरवाही के कारण से, तो थोड़ा सा एक हेल्थ के बारे में अवेयरनेस भी लोगों को पैदा होती है, तो ये सब बेनिफिट है जी।
चलिए आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, thank you.